करनाल पुलिस ने सिक्योटी गार्ड से राइफल चीन कर भागने वाले मुखे आरोपी को आज गिरफतार कर लिया है आपको बता दे कि 18 अक्तूबर को ओइसिस फास्ट फूट जो करन लेक करनाल के पास है यहां से आरोपी अन्वर निवासी सेक्टर बती करनाल वो उसके तीन अन्य सिक्योटी गार्ड राजकुमार की राइफल चीनने के बाद आरोपी मोके से फरार हो गए थे जिस पर राजकुमार निवासी करनाल के बयान पर थाना सदर में संबंदी धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया था पुलिस ने गुप्त सूचना के अधार पर मुख्य आरोपी अन्वर को गाउं उचाना से काबू किया पूस्ताष में आरोपी ने अपने तीन साथियों का खुलासा किया है जिनकी शिनाकत आमेर निवासी गाम उचाना, पंकर श्रमा निवासी गाम उचाना वह सुनेल निवासी बाल जटान के रूप में हुई है आरोपे को अदालत में पेश किया गया है जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया है ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद अजेवार आरोपे कि लेखें अजेवार य हमार आरोपे को बैल कर दो कर दो कर दो कर दो को झाल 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 झाल